तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल की वेबसाइट पर घर बैठे रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो जिन लोगों ने B pharma, D pharma या एम फार्मा कंप्लीट कर लिया है, ये वीडियो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन व नवीनीकरण कराने के लिए फार्मासिस्टों को अब लखनऊ के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। वे घर बैठे कंप्यूटर से ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन व नवीनीकरण करा सकेंगे। फीस भी इंटरनेट के माध्यम से ही जमा हो पाएगी। तो दोस्तों, उसके लिए आपको pharmacy Uttar Pradesh pharmacy council of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उसके बाद देखिए, ओपन करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी ऑनलाइन सर्विसेज दी गई हैं। Request of permanent registration, renewal, ये आठ सर्विस दी गई हैं। आप इनको बारी बारी से जाकर चेक कर लेंगे कि कौन कौन से सर्विस में आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसके साथ ही बराबर में दिया गया है to avail online services click here, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में देखिए एक नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर दिया गया है कि login creation for new user, नए उपयोगकर्ता हेतु लॉगिन सृजन। यहाँ पर डिटेल दी गई है, first name, last name, mobile number, email ID और create password, confirm password click करके, यानी ये सारी डिटेल्स आपको फिल करनी है। नीचे कैप्चा दिया गया है, कैप्चा फिल करने के बाद में देखिए नीचे रजिस्ट्रेशन रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद में देखिए आपके पास एक ओटीपी आएगा। ये सारी डिटेल फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद में आपको रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। देखिए जो पासवर्ड है, आपको अपना पासवर्ड बनाना होगा, कंफर्म पासवर्ड क्रिएट करना होगा। फिर जो क्लिक करके यानी कैप्चा फिल करके आपको नीचे रजिस्टर पंजीकरण पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, मैंने पहले से ही इस वेबसाइट पर रजिस्टर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर ऑलरेडी ऑलरेडी यूज़र लगी लॉगिन हूँ। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर जो यूज़र नेम बनेगा वो आप लोगों का मोबाइल नंबर ही बनेगा। नीचे पासवर्ड क्लिक करेंगे, पासवर्ड फिल करने के बाद में नीचे कैप्चा फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद में लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में देखिए एक नई विंडो फिर से ओपन होगी। यहाँ पर देखिए जो आठ सर्विसेज के बारे में मैंने आपको वहाँ पर बताया था वही आठ सर्विसेज यहाँ पर दी गई हैं। फर्स्ट वाली सर्विस है request for pharmacist registration, first और सेकंड वाली है रिन्यूअल के लिए। आपको जो देखिए तीनों ये आठों सर्विसेज आप चेक कर लेंगे। यहाँ पर जो फर्स्ट वाली सर्विस है रिक्वेस्ट फॉर फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर आपको इस सर्विस पर क्लिक करना है। सर्विस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए नई एक इंटरफेस फिर से ओपन होगा। यहाँ पर दिया गया apply for registration for pharmacist के लिए आवेदन करें। दूसरा दिया गया अपेक्षित दस्तावेज पंजीकरण की स्थिति, यानी अगर अगर पहले से आप कर चुके हैं तो स्थिति जान सकेंगे। और आपको फर्स्ट वाले पर क्लिक करना है फार्मासिस्ट के पंजीकरण हेतु आवेदन।
इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में एक नया इंटरफेस फिर से आपको ओपन होगा। यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स ले लेनी है, यानी आपको डॉक्यूमेंट।
जो भी डॉक्यूमेंट्स दस्तावेज आपके वैलिड हैं यहाँ पर, जैसे हाई स्कूल इंटर मार्कशीट, ये जो डिटेल्स हैं आपकी, जो मार्कशीट वगैरह हैं, वो आपको अपने पास कलेक्ट स्कैन कर कर कंप्यूटर में रख लेनी है। उसके बाद यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे अप्लाई फॉर के लिए न्यू यूज़र पर आप क्लिक करेंगे। न्यू यूज़र पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर एक डिटेल इंटरफेस इस तरह की ओपन होगी। यहाँ पर देखिए दिया गया है first name, sir name, last name और जो भी आपकी डिटेल्स है, यानी मेल है, डेट ऑफ बर्थ है, कौन से एरिया में रहते हैं आप, ये सारी डिटेल्स जो हैं आपको नीचे अपना एड्रेस फिल करना है। अगर पता आपका कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस सेम है तो आपको ठीक करना है। ठीक करने के बाद में सेव ए नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, यानी सारी डिटेल्स फिल करने के बाद में नीचे दिया गया सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स पर आपको एक नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर जो भी एजुकेशनल डिटेल्स, यानी अब तक जो भी आपकी एजुकेशन डिटेल्स है वो आपको फिल कर देनी है। नीचे D pharma, B pharma, M pharma, जो भी आपने फार्मेसी में डिप्लोमा या बैचलर डिग्री कर रखी है वो आपको फिल कर देनी है। नीचे देखिए यहाँ पर दिखा है details of last degree obtained, प्राप्त अंकित तिथि डालनी है, यानी जो भी लास्ट डिटेल्स है वो आप फिल कर देंगे। नीचे दिया गया upload first year marksheet and जो भी आपकी फाइनल ईयर मार्कशीट है, जो भी आपने फार्मेसी किया है, जिस जिसकी भी डिग्री है वो आपको यहाँ पर पीडीएफ या जेपीजी में उसका साइज नीचे दिया गया वो अपलोड कर देंगे। नीचे दिया गया पीसीआई सर्टिफिकेट जो आपको कॉलेज से मिलता है वो भी आप अपलोड कर देंगे। नीचे दिया गया इंटर्नशिप डिटेल्स, यानी जो आपके कॉलेज के माध्यम से जिस हॉस्पिटल में आपको इंटर्नशिप के लिए भेजा गया है वो डिटेल्स फिल करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस फिर से ओपन होगा। देखिए यहाँ पर आपकी डिटेल्स यानी अपलोड डॉक्यूमेंट, दस्तावेज अपलोड करने होंगे आपको, जो भी आपके दस्तावेज है। सबसे पहले आपको दिया गया फोटोग्राफ्स एंड सिग्नेचर, यानी दूसरा पहला फोटोग्राफ्स है, फिर बाद में सिग्नेचर। फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर का जो साइज है, फोटो और साइन का जो साइज है वो आपको यहाँ पर मेंशन किया गया है, उसी के अकॉर्डिंग ही आप अपलोड करेंगे। नीचे देखिए जो हाई स्कूल की मार्कशीट है, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, हाई स्कूल की मार्कशीट और हाई स्कूल का सर्टिफिकेट दोस्तों एक ही होता है, दोनों में एक ही दस्तावेज अपलोड कर देना है आपको। जिस ईयर की जिन पर एस्ट्रिक का निशान लगा, यानी जो जिन पर स्टार बना है वो मैंडेटरी है, वो तो आपको मैंडेटरी फील्ड है वो फिल करनी ही है, यानी वो अपलोड करनी ही है। उसके बाद में देखिए नीचे डोमिसाइल के लिए सर्टिफिकेट के लिए पूछा गया है कि अगर आपके पास वैलिड छः महीने के अंदर का बना हुआ है तो वो फिल कर देंगे। उसके बाद में देखिए अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद में देखिए जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके एफिडेविट आपको एक तहसील से बनवाना पड़ेगा या कचहरी, जो भी एफिडेविट बनवाने के बाद में वो भी अपलोड कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में देखिए जो डिटेल्स आपकी सारी फिल हो गई है वो आप एक बार दोबारा से रीवेरीफाई कर लेंगे। रीवेरीफाई करने के बाद में देखिए यहाँ पर डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पर फिर से क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन सबमिटेड, यानी आपकी जो एप्लीकेशन है वो सबमिटेड हो गई है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो डिटेल्स है वो गलत हो गई है तो आप एडिट एंड एप्लीकेशन पर जाकर एडिट कर कर फिर दोबारा से फिल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो आपकी फ़ीस है अट्ठारह सौ उनतीस रुपये, यानी पंद्रह सौ पचास प्लस टू सेवेंटी नाइन, अट्ठारह सौ उनतीस रुपये आपकी पेमेंट कटेगी। प्रोसीड पे पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पेमेंट गेटवे आएगा। देखिए यहाँ पर पेटीएम पीजी का आप यूज़ किया गया है इस वेबसाइट पर। अगर आप पेटीएम के स्कैनर के माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। नीचे काफ़ी सारे और भी ऑप्शन दिए गए हैं, यूपीआई, नेट बैंकिंग, ईएमआई, यानी जो भी आप ऑप्शन चूज़ कर कर अपनी पेमेंट कटाना चाहते हैं तो आप वो पेमेंट कटा सकते हैं किसी भी माध्यम से। तो मैंने स्कैन के थ्रू पेमेंट कटाई है। देखिए पेमेंट होने के बाद में आपको एक एसएमएस पॉपअप फिर से दिखाई देगा। उसमें आपको जैसे ही देखिए आएगा proceeding for your payment, payment Paytm gateway के थ्रू पेमेंट सक्सेस होने के बाद में आपको इस तरह का एसएमएस आएगा। उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल की ये जो डिटेल्स दी गई है, यहाँ पर आपको एक ट्रांजैक्शन नंबर दिया जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह। और देखिए जो डिटेल्स आपकी यानी फीस सबमिट सक्सेसफुली हो गई है। नीचे ये प्रिंट निकाल कर आपको जो भी आपके दस्तावेज हैं सारे क्लिक कलेक्ट कर कर, यानी जो भी आपने अब तक अब तक मार्कशीट वगैरह हैं ये भी प्रिंट निकालना है। और उसके बाद में आपके दस्तावेज, जितने भी दस्तावेज हैं उनको ओरिजिनल कॉपी और फोटोकॉपी लेकर आपको लखनऊ जो इनका मेन ऑफिस है वहाँ पर आपको जाना होगा और वहाँ पर दस्तावेज आपको वेरीफाई कराने होंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में घर बैठे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जो भी अपॉइंटमेंट बुक किया जाता है इसमें अपॉइंटमेंट बुक नहीं होता है, आप डायरेक्ट ही किसी भी दिन कार्य दिवस में जाकर आप वहां पर अपने दस्तावेज वेरीफाई करा सकते हैं और आप फार्मेसी का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी और आप मेरे चैनल पर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।